लोकसभा चुनाव प्रचार में BJP ने अपनी ताकत झोंकी है। केंद्रीय मंत्री जनरल वीके सिंह पठानकोट करेंगे प्रचार। केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी जालंधर में चुनावी प्रचार करेंगे, चुनावी रैली करेंगे। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी नवा शहर करेंगे चुनाव प्रचार। बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां आपको बताते चले कि BJP की तरफ से पूरी ताकत झोंकी जा रही है लोकसभा चुनाव प्रचार के लिए और छह चरण पूर्ण हो चुके हैं। आखिरी चरण एक जून को होना है, यानी कि सातवें चरण का मतदान एक जून को होगा। BJP अपनी पूरी ताकत झोंकती हुई नजर आ रही है। हमारे साथ एसोसिएट एडिटर अनिल कुमार जुड़े हुए हैं फोन लाइन पर और ज्यादा जानकारी लेंगे। अनिल, अब जिस तरह से देखें कि लोकसभा चुनाव के छह चरण पूर्ण हो चुके हैं और आखिरी चरण बचा है जो कि एक जून को होना है, लेकिन इस बीच साफ तौर से देखा जा सकता है कि BJP अपनी पूरी ताकत झोंकती हुई लोकसभा चुनाव प्रचार में नजर आ रही है।
जी बिल्कुल, भाजपा ने अपना चुनाव प्रचार तेज कर दिया है क्योंकि अब अंतिम चरण बचा है जहां लोकसभा चुनाव होने हैं। और आज आपको बता दें कि जनरल वीके सिंह जो केंद्रीय मंत्री हैं वो पठानकोट में चुनाव प्रचार करेंगे। इसके साथ साथ केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी जालंधर में चुनाव प्रचार करेंगे और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जो हैं वो नवा नवा शहर में चुनाव प्रचार करेंगे। आप इसी से अंदाजा लगा लो कि भाजपा ने अंतिम चरण तक पूरी अपनी ताकत झोंकी हुई है और चुनाव प्रचार के लिए आज जगह जगह कार्यक्रम किए जा रहे हैं। जी
बिल्कुल, क्योंकि जिस तरह से देखिए कि अलग अलग राज्यों में, अलग अलग जिलों में BJP के जितने स्टार प्रचारक हैं वो चुनावी प्रचार प्रसार की कमान अपने हाथों में लिए हुए पहुंच रहे हैं और जोरदार यहां पर जनसभाएं, रैली भी देखने को मिल रही हैं।
जी बिल्कुल, जिस तरह से भाजपा चुनाव प्रचार कर रही है, भाजपा कोई भी मौका नहीं छोड़ना चाहती, कहीं भी कमी ना रह जाए, इसको लेकर जो है चुनाव प्रचार किया जा रहा है कि ज्यादा से ज्यादा सीटें जा सकी, जीते जा सकी और जो केंद्र सरकार ने जो पहले काम किए हैं और जो आगे करने हैं उनको लोगों तक पहुंचाया जा सके। जी।
तमाम जानकारी साझा करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका।